आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant अग्निहोत्री, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या covid 19 6 से 8 महीनों में खत्म हो जाएगा? हिंदुस्तान टाइम्स के न्यूज़ है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे आपको pdf मिल जाएगी। एंड I hope आप टेस्ट दे रहे हैं तो हमारे शानदार Courses आते हैं। यार हमने आपके लिए ही ये प्रीलिम्स टेस्ट बनाए हैं। जब तक एग्जाम नहीं हो रहा है UPSC का, आपको लगभग 300 सवाल दिए जाएंगे, हर दिन 10 सवाल, शाम 5 बजे आधे घंटे के लिए टेस्ट होता है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, तो अभी इसी वक्त जाके टेस्ट अटेम्प्ट करिए। ओके, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये। तो covid 19 खत्म नहीं होने वाला है। देखिए पूरी तरीके से तो खत्म नहीं होगा ये, तो आप मान के चलिए। बैड न्यूज है ये बहुत ज्यादा। एपिडेमोलॉजिस्ट ये बोलते हैं कि भाई देखो अभी तो हमने कुछ भी नहीं देखा है, अभी तो we have to see more, अभी हमको और आउटब्रेक्स देखनी है, ज्यादा वेव्स देखनी है, अभी और भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट में कैंसल्ड क्लासेस होंगी, हॉस्पिटल्स में केसेस आएंगे, मेडिकल ब्रेकडाउन फिर से होगा। माइकल ऑस्टरहोम जो है वो बताते हैं, जो जिन्होंने जो डायरेक्टर है centre of infectious disease research of policy and university of Minnesota, वो बोलते हैं कि एक और सर्ज अभी आएगी और बहुत खतरनाक आएगी। अभी हो सकता है जाड़ों में या सर्दियों में हमको सर्ज देखने को मिले। जो वल्नरेबल हैं उनको covid 19 हो। बताते हैं कि मैं अभी कंटिन्यूड सर्ज देखने वाला हूं और उसके बाद फिर से ड्रॉप होगा। सारे एक्सपर्ट्स ये एग्री करते हैं कि देखिए covid 19 का एंड तो नहीं होने वाला है, ये हमारे साथ रहेगा, बहुत सारी बीमारी हमारे साथ है, लेकिन अभी वही है कि वैक्सीन एकमात्र सहारा है। अब वैक्सीन चलो 7-8 महीने तक तो प्रोटेक्शन दे रहा है जब तक हर्ड इम्यूनिटी नहीं आती। तो बताते हैं कि जब तक पैंडेमिक खत्म नहीं होता, हर एक इंसान दुनिया में it will be infected by the virus at least once. ये चीज है। कुछ अनलकी होंगे जिनको नहीं होगा, लेकिन हर एक इंसान को, ये बड़ा खतरनाक है जो यहां पे हेड्स बोल रहे हैं, it's it's very dangerous. तो सारे एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि जब तक खत्म होगा तब तक कुछ लकी होंगे, लेकिन ये है कि सबको होगा, हर किसी को ये वायरस पकड़ेगा और हो सकता है एक से ज्यादा बार हो, क्योंकि नए नए वेरिएंट्स जो है वो आते जाएंगे और बैटल जो है वो इस तरी, इसी तरीके से कंटिन्यू रहेगी। अब चैलेंज वही है कि कैसे कैसे इफेक्टिव वैक्सीन बनाई जाए। अभी दुनिया बहुत सारे वायरस है जिनके खिलाफ वैक्सीन आई है, बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन सबको इनोक्यूलेट कैसे किया जाए, क्योंकि पूरी दुनिया को वैक्सीनेट करना पड़ेगा अगर हमको इस वायरस को खत्म करना है, तो ये बड़ा मुश्किल है। अभी 18 साल से नीचे की वैक्सीन आई नहीं है, पूरी तरीके से नहीं आई है। 18 साल से ऊपर की भी वैक्सीन अभी सबको नहीं लग रही है। तो बहुत बड़ा डेंजर है और पॉसिबिलिटी है कि जो वायरस है वो आसानी से म्यूटेट करेगा और वैक्सीन रेजिस्टेंट वेरिएंट भी आ जाएगा। आप वैक्सीन लगवाएं चाहे ना लगवाएं, लेकिन ये आपको आपकी इम्यूनिटी को इन्वेड करेगा। तो कोरोना वायरस को हम एलिमिनेट तो नहीं कर सकते, हमको इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और अब लोग एक्सेप्ट करने भी लगे। ये जंगल में आग की तरह है। जैसे जंगल में आग, आपको पता है कि जैसे जैसे इसको वुड मिलता जाता है वो फैलती जाती है, वैसे ही जैसे इसको इंसान मिलेंगे ये इन्फेक्ट करता जाएगा, सबको इन्फेक्ट कर लेगा ये। तो अब ओपिनियन जो है वो वेरी करते हैं करंट साइंटिस्ट ये, लेकिन मतलब सबका यही मानना है कि अगर हर कोई को proper Covid appropriate behaviour follow करे तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है। दूसरी चीज सब यहां पे ये बोल रहे हैं कि हो सकता है कि कुछ जगह पे खत्म हो जाए, ये प्लेसेस टू प्लेसेस डिपेंड करते हैं। हो सकता है कुछ खत्म हो जाए, कुछ जगह पे खत्म हो जाए, बिल्कुल मिट जाए, लेकिन अल्टीमेटली ये डिपेंड करेगा वहां के लोगों पे और वहां की सरकार पे और वैक्सीनेशन पे। फिलहाल दुनिया जो है अभी इरेडिकेट इस वायरस को नहीं करने वाली है। हर्ड इम्यूनिटी आएगी तब अलग बात है, लेकिन हर्ड इम्यूनिटी अभी, क्योंकि देखिए वायरस म्यूटेट कर रहा है, आपने डेल्टा वेरिएंट देखा, डेल्टा वेरिएंट जो है वो आपकी इम्यूनिटी से ही खेल रहा है। आपने वैक्सीन लगवा ली उसके बावजूद आपको हो जाएगा। तो वही बता रहे हैं कि ये जो वायरस का म्यूटेशन है ये खतरनाक है। तो भाई ऐसा है कि वायरस से बचने के लिए मास्क लगाएं, दूरी बनाए रखें, चीजें ठीक हो जाएंगी। और वैसे भी अब वायरस के साथ साथ वायरल भी बहुत ज्यादा फैल रहा है, तो covid 19 तो है ही है, साथ ही साथ इधर साइड में और भी बहुत सारी चीजें चल रही हैं, तो थोड़ा सा सेफ रहें, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.